वहीं महेंद्रगढ़ जिले में भी ग्रामीण सफाई कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर दस अक्टूबर से धरना दे रहे हैं। करनाल में होने वाली अधिकार रैली के लिए महेंद्रगढ़ जिले से बड़ी संख्या में ग्रामीण सफाई कर्मचारियों ने कूच किया है। ग्रामीण सफाई कर्मचारियों का कहना है कि सरकार लगातार उनकी अनदेखी कर रही है।
पिछले सोलह दिन से अपनी मांगों को लेकर के ग्रामीण सफाई कर्मचारी लगातार धरने दे रहे हैं और विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इनकी मांगे हैं कि इनकी जो वेतन बढ़ोतरी है वो लागू की जाए और इसको लेकर के आज ये लोग करनाल में जाएंगे और वहां एक बड़ा आंदोलन करेंगे। क्या कुछ इनकी मांगे हैं, क्या कुछ इनके आंदोलन का जो है स्वरूप है, क्या इनकी जो मांगे हैं जिनको लेकर के ये लोग आज करनाल जा रहे हैं और पिछले सोलह दिन से लगातार जो है धरना प्रदर्शन कर रहे थे। तो आज हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे। जी, क्या नाम?
नमस्कार जी, नाम योगेश कुमार, ग्रामीण सफाई कर्मचारी खोड़ पंचायत से।
जी
हाँ। हमारी राज्यव्यापी हड़ताल आज दस तारीख से शुरू होकर के आज छब्बीस तारीख हो गई, लेकिन हम लगातार धरने पर बैठे हुए थे। तो सरकार ने अंधी गूंगी बहरी हुई बैठी है, जो कि हमारी आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। हम इसीलिए सरकार को चेताने के लिए आज छब्बीस तारीख को करनाल के अंदर जो धरना प्रदर्शन सरकार के खिलाफ चल रहा है, उसमें सभी कर्मचारी साथी भाग ले रहे हैं। और मीडिया का हम धन्यवाद करना चाहेंगे जो हमारी मांगों को लेकर हरियाणा सरकार के पास हमारी जो मांगे रखना चाहती है। हम मीडिया से आए हुए सब।
अच्छा, क्या प्रमुख मांगे हैं जिनको लेकर के ये जो है हड़ताल की जा रही है?
प्रमुख मांगे एक तो हमारी ये है, आज सत्रह साल हो गए कर्मचारियों को लगे हुए, आज तक ना तो कोई सफाई कर्मचारियों का वेतन ठीक टाइम पर दिया जा रहा है। और मेन मांगे हमारी ये है, सत्रह साल तक लगे हुए हो गए, आज तक ना ही तो कोई पक्का का कोई प्रावधान किया है सरकार ने, और ना ही कोई सैलरी बढ़ाई हुई है हमारी, ना ही टाइम पर तनख्वाह दे रही है। मतलब इतनी गूंगी बहरी हुई बैठी है सरकार, हमारा शोषण कर रही है।
करनाल में क्या कुछ प्लान है, क्या करने का इरादा है वहां जाकर और कितने लोग वहां इकट्ठा होने की उम्मीदें हैं?
अब देखो, सरकार के खिलाफ ग्यारह हजार सफाई कर्मचारी हरियाणा सरकार में लगे हुए हैं, जो कि हट भी चुके हैं। अब उनको सरकार को जगाने के लिए जितने भी हरियाणा में कर्मचारी लगे हुए हैं, आज सभी अपने साधन लेकर के जिला वाइज, ब्लॉक वाइज जो भी अपने पहुंचने की जितनी भी उनमें वो है, आज वो सभी अपने अपने ब्लॉक स्तर पर पहुंच रहे हैं।
अच्छा, महेंद्रगढ़ जिले की बात करें तो जिले से जो है सभी ब्लॉकों से आज आपके सफाई कर्मचारी वहां पहुंचेंगे?
जी जी, आज सभी अपनी अपनी तैयारी में सब कुछ तो पहुंच चुके हैं, कुछ हमारे जैसे कुछ रह गए हैं, वो अभी पहुंच जाएंगे।
जी, क्या नाम है?
धन्यवाद सर।
विक्की नाम है जी।
क्या कहना चाहोगे जिस प्रकार से हड़ताल चल रही है, सरकार से जो मांगे हैं क्या?
मांगे सत्रह साल हो गए जी काम करते हुए, आज तक कुछ सुनवाई नहीं दे रही, सुनाई नहीं दे रही है। यही बात है। अब मीडिया की तरफ से हम चाहते हैं कि हमारे अब मुद्दे उठे।
ठीक जी, आज का क्या कुछ जो है प्लान है आपका?
हाँ जी, मेरे आज ये आज का प्लान ये है कि जी हमारी जो रैली है, हम जो वाल्मीकि जो सरकार मनाना चाहती है वही वाल्मीकि जयंती, तो हम वो अपनी तरफ से मनाएंगे।
क्यों सरकार झूठी आश्वासन देती है कि भाई हम तुम्हें वो कर देंगे वो कर देंगे, तो हम झूठा नहीं सोचना चाहते। जो हमारे जो चीज़ लागू करनी है वो लागू करो, झूठा आश्वासन के लिए बहुत।
क्या मांग मांग
हमारी मांग ये है जी, हमारे सबसे पहली मांग मेरी हमारी है कि हमारे जो कर्मचारी हैं इनको परमानेंट करो। फिर परमानेंट नहीं करते हैं तो दूसरी मांग हमारी है भाई इनको अट्ठाईस हजार रुपया वेतन दिए जाए, तो ये मांग है हमारी।
अच्छा, जिस प्रकार से लगातार सोलह दिन हो गए, सत्रहवां दिन है, आज बड़ा आंदोलन के रूप लेने जा रही है आपकी हड़ताल, तो क्या कहना चाहेंगे इसे?
ये हमारी जी सरकार कोई सुनवाई नहीं करती और जो हमारा ना पेंशन मिल रहा ना तहरीर मिल रहा, कुछ नहीं मिल रहा जी। आंधी पेरी सरकार है जी। हमारा ध्यान नहीं देते, हम इतना काम करते, गांव समाज में काम करते तो हम ऐसे लगे रहते, कुछ हमारी सुनवाई नहीं करती। हाँ जी, हाँ हाँ।
इन्हीं मांगों को लेकर आप करनाल में इकट्ठा होंगे आज?
नमस्कार जी, मैं ग्रामीण पंचायत सैदपुर से।
जी।
इनकलाब जिंदाबाद, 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 इनकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
क्या क्या मांगे हैं जिनको लेकर के आप?
हमारी मांग है सर, हमें वेतन टाइम पे नहीं मिलता, हमें पक्का कर्मचारी सत्रह साल से लगे हुए हैं, उनको कोई वो नहीं है, सुविधा नहीं है। ड्रेस भत्ता, साबुन भत्ता ये लागू नहीं किया, ड्रेस भी टाइम पे नहीं मिलती, वेतन टाइम पे नहीं मिलता। इसके लिए हमने ये अपनी मांगे रखी है, इसके लिए हम करनाल जा रहे हैं सर।
तो इस प्रकार से सोलह दिन से अपनी मांगों को लेकर के ग्रामीण सफाई कर्मचारी लगातार ब्लॉक वाइज, डिस्ट्रिक्ट वाइज अपने अपने धरना प्रदर्शन दे रहे, हड़ताल पर बैठे हुए थे और सोलह दिन के बाद आज ये लोग अब करनाल पहुंचेंगे। यहां से मैं कनी अटेली के अंदर मौजूद हूं और अटेली ब्लॉक के जो ये सफाई कर्मचारी हैं, ग्रामीण सफाई कर्मचारी, ये करनाल पहुंचेंगे। इनकी एक ही मांग है कि इन्होंने जिस प्रकार से इन्हें सत्रह साल हो गए नौकरी लगे हुए, लेकिन इनको न तो परमानेंट किया जा रहा है और न इनको जो दूसरे भत्ते हैं वो समय पर मिल पा रहे हैं, न इनकी वेतन जो है उनकी भी काफी विसंगतियां हैं। इन सब मांगों को लेकर के ये लोग लगातार सोलह दिन से अपनी हड़ताल किए हुए थे और आज फिर इन्होंने करनाल के अंदर अपना बड़ा आंदोलन इस हड़ताल का देने का जो है प्लान किया है, उसी के तहत ये लोग करनाल पहुंचेंगे। Karamveer Singh, Zee Media, Mahendragarh.
तो वहीं कैथल में भी ग्रामीण सफाई कर्मचारी लगातार धरना दे रहे हैं। ग्रामीण सफाई कर्मचारियों का कहना है कि प्रदेश सरकार वादे तो करती है लेकिन उन्हें पूरा नहीं करती। ग्रामीण सफाई कर्मचारियों ने दो टूक कहा है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होंगी तब तक उनका धरना जारी रहेगा।
पूरे हरियाणा में दस तारीख से ग्रामीण सफाई कर्मचारी हड़ताल पर हैं और इनका कहना है कि सत्रह साल हो गए, आज भी ये कच्चे हैं, इन्हें पक्का नहीं किया गया। शहरी और ग्रामीण कर्मचारियों के वेतन में भी काफ़ी फर्क है और शहर के अंदर चार सौ के ऊपर एक, एक सफाई कर्मचारी होता है, जबकि गांव की आबादी कितनी भी हो, दो हो, ढाई हजार हो, एक या दो कर्मचारी मुश्किल से होते हैं। इनका कहना है कि गांव में काम भी ज़्यादा है, सफाई भी काम ज़्यादा करना पड़ता है और त्योहारों के मौके पर ये भी नहीं चाहते कि गांव गंदे हों, इसलिए सरकार इनकी बात सुने।
देखिए, ग्रामीण सफाई कर्मचारियों को हड़ताल में बैठने का कोई शौक नहीं था और सत्रह साल बीत जाने के बाद आज ये कच्चे हैं और इन्हें ये कई बार मांग पत्र दे चुके हैं, कई डायरेक्टर के साथ बातचीत हो चुकी है, लेकिन उनका समाधान नहीं हुआ। मजबूरन होकर के ये हड़ताल करनी पड़ी। और हम सरकार से कहना चाहते हैं, यूनियन के डेलीगेशन के साथ बातचीत करो और समाधान करो और जो इनकी जायज़ मांग है उनका पूरा करो। और देखिए, और कोरोना काल की बात है, कोरोना काल में इन्होंने लोग अपनी भीतर छुपे हुए थे और इन्होंने काम किया, आठ की बजाय दस दस घंटे काम किया, देश में और प्रदेश में उनकी जान बचाई। लेकिन कोरोना योद्धा तो माना गया, लेकिन आपादी भी दी गई, लेकिन पैर भी धोए गए, लेकिन वेतन बढ़ोतरी में का कोई जिक्र नहीं है, वेतन समान काम समान वेतन का कोई जिक्र नहीं है। और हम कहना चाहते हैं सरकार से, हमारी मांगों का समाधान कीजिए, नहीं तो कल को हमने ऐलान भी कर दिया, करनाल के अंदर करनाल के अंदर हमारी सी एम सिटी में अधिकार रैली और वाल्मीकि जयंती मनाएंगे और वहां ग्यारह हजार लोग मौजूद रहेंगे।
हाल इसलिए है जी, वो अपने हक और अधिकार लड़ाई जायज लड़ रहे हैं। बार बार इनको आश्वासन मिल रहा है इनके भत्ते लाभ देने के लिए और पक्का करवाने के लिए, लेकिन आज तक सत्रह साल से इनको पक्का नहीं किया है, इसलिए लड़ाई लड़ रहे हैं।
कि सरकार सर ये इसकी जिम्मेवार सरकार है। हमारी कोई इच्छा नहीं थी गांव के अंदर जो है काम बंद करके हड़ताल करने की, लेकिन सरकार हमारे मजबूर करी है। सत्रह सालों से जो हम लगातार अपने सेवाएं दे रहे हैं। कोरोना काल में भी आप लोगों ने देखा कि कि जब सारे व्यक्ति घरों में कैद थे तो ये सफाई कर्मचारी सड़कों के ऊपर या गाँव की गलियों में दिखता था। तो हमने अपने निर्वहन किया कोरोना काल के अंदर भी अपने ड्यूटी का पूरी ईमानदारी से। आज तक कच्चे हैं सत्रह साल से। हमारी यही मांग है सरकार से कि इनको विधानसभा के अंदर पॉलिसी बना करके पक्का किया जाए और जब तक पक्का ना न्यूनतम वेतन कम से कम छब्बीस हज़ार तो हमें दिया जाए, ताकि इस महंगाई के दौर के अंदर हमारे परिवार का गुजारा वो चल सके।
ग्रामीण सफाई कर्मचारियों की लगातार जो स्ट्राइक चली हुई है, मैं सबसे पहले तो सी I T U की तरफ से और आंगनवाड़ी वर्कर हेल्पर यूनियन के हरियाणा की महासचिव होने के नाते इनकी तमाम जायज मांगों का मैं समर्थन करती हूँ। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो सरकार घोषणाएं करती है, सत्ता में जो आसीन सरकार है, उन घोषणाओं को लागू करवाने के लिए कई तरह की लड़ाइयाँ हमारे मजदूरों को लड़नी पड़ती हैं। एक बार सरकार अपने मुंह से कुछ बोले, फिर उसका नोटिफिकेशन जारी करे, उसके लिए लड़ना पड़ता है, फिर उसको लागू करवाने के लिए लड़ना पड़ता है। अब जो ये हमारे ग्रामीण सफाई कर्मचारी स्ट्राइक पे, हड़ताल पे हैं, इनकी मांग बिल्कुल जायज है। आप देखोगे शहर में जो सफाई कर्मचारी लगे हुए और ग्रामीण जो लगे हुए, इनके मानदेय में, मेहनताने में काफी जो है डिस्टेंस है। हम ये चाहते हैं कि इनका मानदेय समान किया जाए। दूसरा जो है, शहर के अंदर चार सौ की पॉपुलेशन पे एक सफाई कर्मचारी है, जबकि गांव में पूरे गांव में एक एक, एक या दो दो लगे हुए हैं। काफ़ी शोषण है इनका, और जबकि गांव के अंदर बहुत ज़्यादा काम होता है। इसलिए हम ये भी मांग करते हैं सरकार से कि वहाँ भी जो है पॉपुलेशन के हिसाब से चार सौ पे तीन सौ पे एक कर्मचारी को भर्ती किया जाए। सत्रह सत्रह अठारह अठारह साल से ये लगे हुए हैं, अब तक इनको पक्का नहीं किया गया, जबकि काम लगातार सफाई का जो है वो लगातार होना है। इसलिए जब काम पक्का है तो नौकरी भी पक्की होनी चाहिए। ये हम मांग करते हैं सी I T U की तरफ से कि इन कर्मचारियों को पक्का किया जाए।
हम सरकार से मांग करते हैं वे इनके साथ कर्म जो ग्रामीण सफाई कर्मचारी हैं इनके साथ मंत्री जी के साथ बैठ करके चार दौर की बातें हुई और उसमें सिर्फ आश्वासन मिला इनको और इनका कोई भी मांग लागू नहीं करी है। ये इसमें सरकार विफल है और हम सरकार से मांग करते हैं चार सौ बानवे और एस के एस की तरफ से इन कर्मचारियों की समस्या का जल्द से जल्द समाधान किया जाए, नहीं ये राष्ट्रीय लेवल पे आंदोलन होगा।
उनका कहना है कि लगातार सरकार इनकी अनदेखी कर रही है। कोरोना काल में इनको कोरोना योद्धा माना गया, इनके पांव धोए गए, इनके ऊपर फूल बरसाए गए, लेकिन अब ये लगातार हड़ताल पे हैं तो कोई इनकी सुनने वाला नहीं है। जल्द ही इनकी मांग अगर नहीं सुना गया तो ये एक बड़ा आंदोलन कर सकते हैं। कैथल से विपिन शर्मा, जी मीडिया।